आप लोग सब लोग खेरियत से होगे उमीद करती हूं और आप लोगों का भी नाश्राव अगेला हो चुका होगा खाना अभी तो जादा तर लोगों के घरों में खाना चल रहा होगा बढ़ आज मेरी तब ठीक नहीं थी तो मैं आज लेट हुटी सोके और फिर उटके सारे क काम की जाड़ों उपरों जो करते हैं और अवरतें घर में वह सारे काम में किया और सारे काम ने बढ़ा दी। अलब में बहुत चिलाते थे अब मैं उतना ही जादा काम करती हूं तो इसके लिए आज सोची के चलो कुछ रेसेपी है जो मुझे आती है तो आप लोगों से शेयर कर लेती हूं उस चीज की रेसेपी एक दम नॉर्मल और सिंपल है जो सभी लोग बना सकते है ऐसा कुम अगर कुछ सच संहेниत के सारक के लेतिरेट मेनि तो अ समय चीज में तो आज मैं कुछ तो बनाने हैं तनीयद्व के समय शेयर्ग में तो ऊकुछ अलग बनाने हुं तो इससलिए अजिए मैं इससेल न हिम पर लोग बनाने कर दो स्टार्ट करते हैं तो यह मैंने स्टाइ़बैय दाल और चावल ले लिय। जिसको धाला लेगा ली और आले लमिते को देमेर, तो मैंने इसको गरम-पानी-इडा钁़र कि मिलत दाले लिए लेते को पाले, рушा मैंने है लाती हम दत्य अपशने, बढ़ेता हैं जाह स्क्रिटी को कदर कर लाइत तो किछडुर सभूता स्धाय जालें चाह利 और चिंगा बनारी हूं में चालकी जो मेरे निकाल चुकी अच्छे से साफ कर चुकी हूं और यह अखी लाल मिक्षी है जो मेरे डेडी लाएते जो मुलुक से एक चमज है भर के और यह पाऊ चमज धनिया है और नमक स्वाधनियसा और यह uwagę मुज़े, पौछ कहले आची है और बहुत अच्छा हो जाता इससे तो थोड़ा सा लेमन जाएगा एक चमा जितना और यह ऐल जाएगा और तो और जाईसी बाते सबको लगता है तो चोरो जल्दी से हम लोग लेमान करते हैं आज बहुत लेट हो चुका है फिर नमाज भी बनी है और फिर खाना भी खाना है यह मैंने रख दी हूं अब मैं इसमें आल दालूंगी ऑयल दालेंगे हम लोग ज़ादा और अपने हession से डालो कोई कम कहता है कोई जादा घ्यादा है तो मैं अपने हुसाप से डालो महीं ह lawsuit तो मैंने इसमें अम क्या बलेंगे दो बड़े चमज डाल चुकी हूं तो यह महने दो बड़े चमज लाल दी हूं हम इसको साइब में लगती हूं हाँ अब यह गरम हो रहा है तो देख सकते हो आप लोग घ्रम करने और यह खिर की से बहुत ही हुआ अरी है तो मैं सुचरी इसको मैं बन कर दो मैंने इसको बन कर लिए और आज मैंने चाई भी नहीं पी बहुत सारा काम था मैंने बहुत सारे काम करी प्रगर साफ करके लिए है मैंने आज और सुबा में भी लेट उटी थी नमाज हुई सुबा की सुबा नमाज पढ़के हुआ फिर उसके बाद थोड़ा नाश्टा करी फिर उसके बाद फिर में सो गई थी तो हमारा ऑईल अभी गरम हो चुका है तो हम पहले इसमें पहले हम इसमें मेति दाना डालेंगे जो मेरे पास पड़ाया है यह मैंने दाल दियू ऑज बेटा नहीं है उसके दोस ने उसको बुलाया है तो वो गया है अपने दोस जो ठतलो, क्वाए कर सकते हैं और जाई सी बाते किसी को कितनाыми खुस्त कर सकते हैं। कि अपने लाइफ है तो यह मैंने डाल दिया है मेती दाना और जीरा इसकी फ्लेम में अनकर थोड़ी सी ओफ ही हूँ मैंने और यह मैंने और कांडा भी दाल दिया तो अच्छा है तेखो खुछबु इतनी मज़े की आ रही है ना मैं आपको क्या बता हूं मेती से खुछबु ना लाइब बनाते ना तो कसुरी मेती थोड़ा तो उसमें डाल भागारने में बहुत टेस्टेस लगता उसमें तो मेती दाने से तो बहुत अच्छी कुछबु आ रही है अब हम लोग इसको थोड़ा कांडे को नरम करेंगे लाल करेंगे तो इसका कलर जोट जाएगा तो आप लोग देख सेकते हो यह कांदा नरम हो चुका है अभी में इसमें यह हल्दी और नमक डाल दूँगी है मैंने डाल दूँगी हल्दी और नमक इसका हम खड़ा का टन करनें और मैं इसमें यह जो नारियल का दूँदें यह इसमें डाल देते हैं इसको अच्छे से लिडा रहें हैं साउसाइड में तो मतलब नारियल बहुत स्यादा है यह सारी चीज़ें मुझे लग रहे हैं थोड़ा सा पानी में लूंगी हो करम पानी है यह पानी में चाओल में तो आप देख सेकते हो इसमें आ रहा है जोश तो जोश मतलब बॉइल और मैं इसमें चावल डालने लगी हूं तो में ही सारे चावल इसमें डाल दूंगी हम इसको टन करते हूं तो जैसे के आप लोगों ने देखा मैंने डाल चुकि अब इसको में जोश करने के लिए अब हम जिंगे की तरफ आते हैं तो मैंने जो जिंगा है यह सारा में ले लेती हूं मैं इस बर्तन में इसलिए नहीं मिलाती हूं क्योंकि यह हल्दी मिल्ची का मिल्च रहता है जो चूड़ने बस नम जो जाता है तो मुझे अच्छा नहीं लगता है तो मैं चीट्र में । मैं मतलब मिक्स करते हूं और यह जो सारे मसाले मैं आपको बताई अब्योंकित अब्य अच्छी टरा से इसको मिक्स कर लेंगे तो अभी हम इसमें यह निदु तो जैसे कि आप लोग देखें मैंने जीनी को मिक्स कर लिया हूं अच्छी तरह से अब इसको हम दो तीन दो से पांच मिट रखेंगे कि मैंने तो इसलिए ले हूं और ये सबसी से तो हम देन च्छे इसलिन कोद दो हरए कि मैं अच्छी हमें तीस प्तंट भी दालना है अपनी हिसाब से डालो ऑईल कम खाया तो यह थोड़ा कम आयल डाले हुँ अब ही अच्छे से गरम होगा तो मैं इसम बगार डालाओं तो यह आयल गरम होचुका है तो हम इसमें यह बगार डालेंगे लिमेनी डाल दीओ तो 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 अच्छे से लख रसन को थोड़ा सा लाल होने देंगे मची भी आप इसी तरह बुह टेश्टी लगती है मसाला लागा के लख जो और फिर जो फ्री प्राइब करो बहुत ही टेश्टी लगती है असर को तो बहुत पसंद है असर ने आज मुझे पहले ही बूल दिया मतलब रात को ही बता दिया था कि उसको कल क्या खाना है तो ममा में को जहिंगा खाना है और खिछडी खाना है तो उने में बोली चलो ठीके बना लेते हैं अनम उनको मच्छी जादा नहीं पसने अनम नहीं खाती है तो वो आएगी तो उसके लिए कुछ और बना दूंगी मैं क्या करेंगे बच्चे है बच्चों की फर्माईश होनी है ये तो ये जो जहिंगा है ये में इसमें डाल देती है और हम इसका पानी भी पर्कर डालेंगे इसमें कि इसका वेच कहना है कोई भी कि अधाल से बच्चा कोकम बच दो किना कि में पसने कोकम नहीं दाली कि प्यासत को नहीं पसने यह 8, 13, 14–18, 15, 16, 22 डाप बिलना यंसी मुझे उसेट नहीं भते, बनाना परता है, फ़ीहालज में बान्दी निरा मतली हूा कौन ऑप सुन आप dif prestir, क्योंक ने आपaient गाल सुना एक हमा हुए ऐसा है, अ हमें आपता है य demokratिश बस्ति की हुआ है, वेरी इजी है, बहुत ही इजी मसाला है यह, मैं नमक देख लेती हूँ, नमक ठीक है, पमीज खाना चाहिए, खिचली की तरफ आते हैं, मश्याला हमारी खिचली भी होने आई है, पानी बस सुक्रा है, मैंने एक तरफ तवाला लगी हो देखिए, आप गरम चुने, फिर मैं खिचली को इस पर दम कर जूँए, तो यह रहा मेरा जिंगा मसाला, और यह रही किचली, अब यह रेडियो हो जाएगी तो मैं आपको बताते हूँ, तो जैसे के आप लोगों ने देखा, यह रही मेरी जिंगा, ए स्वरी, मेरा जिंगा, जो मलबारी स्टाइल में है, और बहुत एजी है, आप लोग बनाओ, बहुत टेस्टी लगता है, और यह रही किचली, कोकोनल, किचली, तो बहुत टेस्टी बनी है, मैं अभी इसको आसथ को देती हूँ, वो करेगा एंजोई, आप भी करिए इस तरह से बना के एंजोई, रेसेपी को बहुत आसान और एज कियेगा, और मैशाला ज़रू बोलियेगा, आला याफाइथ।